Hello students, take out your book and come to page number 147. Write the time shown by the clocks. ये क्लॉक के जो टाइम है वो हमें लिखना है। यहाँ देखो जो आर हैंड है वो कहाँ है, वन के आगे निकल चुका है और यहाँ सिक्स पर है। देखो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, मीन्स थर्टी मिनट्स हो चुके हैं, वन थर्टी हो चुके हैं। और इसे ही हम क्या लिख सकते हैं, हाफ पास्ट वन। ओके, अब यहाँ देखो, यहाँ फोर के आगे निकल चुका है और यहाँ पे ये जो मिनट हैंड है ये है सिक्स पे, मीन्स थर्टी, फोर थर्टी टाइम हुआ है। इसको क्या लिखेंगे हम, half past four. Okay, and in this way you have to complete this question and you can do it very easily. मुझे जा, मैं जानती हूँ कि आप लोग ये बहुत अच्छे से कर लोगे। देखो यहाँ जैसे एट के आगे निकल चुका है, मीन्स एट थर्टी टाइम हुआ है, उसे लिखेंगे हम हाफ पास्ट एट। फिर यहाँ देखो टेन के आगे है और यहाँ thirty means ten thirty means half past ten. कर लोगे ना? Okay, now see the next question. Draw hands on the clocks to show the time. अब यहाँ हमें क्या करना है, हैंड्स ड्रॉ करने हैं, ठीक। फाइव थर्टी दिया है, अब फाइव थर्टी मीन्स फाइव के थोड़े से आगे निकल चुका होगा आपका आर हैंड और सिक्स पर होगा हमारा मिनट हैंड। ओके, अब यहाँ देखो ये सेवन थर्टी तो आप लोग कर लोगे। हाफ पास्ट टू मीन्स दो बज चुके हैं, दो के थोड़े से आगे ये जो हमारा आर हैंड है वो चला जाएगा और जो हमारा मिनट हैंड है वो कहाँ पर होगा, सिक्स पर, हाफ पास्ट टू। ये हमने यहाँ हैंड्स बना लिए। Now turn the page, write the time shown by the clocks. अब हमें इसमें लिखना है, देखो ट्वेल्व के आगे निकल चुका है मीन्स ट्वेल्व बज चुके हैं, ठीक है। और यहाँ है नाइन पर, देखो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, मीन्स ट्वेल्व फोर्टी फाइव हो चुके हैं। और आपको हमने वीडियो में बताया था जब ट्वेल्व फोर्टी फाइव मीन्स एक बजने में अभी फिफ्टीन मिनट्स बाकी, देखो ये वन पर जाएगा और यहाँ कितने बचे देखो फाइव, टेन और फिफ्टीन मिनट्स बाकी है, तो इसे हम लिखते हैं क्वार्टर टू वन। ओके, लिखते हैं हम क्वार्टर टू वन। ओके, अब यहाँ पे बताओ, देखो फाइव के आगे निकल चुका है मीन्स फाइव और नाइन पर है मीन्स फोर्टी फाइव, मीन्स अभी सिक्स ओ क्लॉक होने में फिफ्टीन मिनट्स बाकी है, तो हम क्या लिखेंगे, क्वार्टर टू सिक्स। ओके, ऐसे ही आपको ये सी और नेक्स्ट पेज पे आ जाइए, डी ई और एफ भी कंप्लीट करना है। ओके, अब देखिए next question, draw hands on the clocks to show the time. अब हमें यहाँ हैंड्स ड्रॉ करने हैं। अब दिए है सिक्स फोर्टी फाइव, मीन्स जो हमारा आर हैंड है वो सिक्स के आगे निकल जाएगा और फोर्टी फाइव मीन्स कहाँ पर आएगा, ये जो मिनट हैंड है ये नाइन पर। अब यहाँ देखो ये आप कर लोगे quarter to eight means eight बजने में अभी फिफ्टीन मिनट्स बाकी है, तो हमारा जो मिनट हैंड है ये तो पता चल गया हमें नाइन पर आएगा, और एट मीन्स सेवन के आगे निकल जाएगा हमारा, अभी एट तक नहीं पहुंचेगा ये हमारा hour hand. Okay, in this way you have to draw. Now we will meet in our next video. Goodbye, see you.